नमस्कार दोस्तों, मैं जगतार सिंह Namdhari Infotech चैनल से आपका दोस्त। दोस्तों आज हम लेके आए हैं मर्कसिस का एक और नया राउटर। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप लोगों ने कमेंट किया था अभी इस राउटर की जल्द से जल्द वीडियो बनाई जाए, तो हमने इस राउटर को मंगवाया है स्पेशल आपके कहने पर। तो आइए देखते हैं। आपको मालूम है हर एक वीडियो में हम राउटर को पूरा प्रॉपरली अनबॉक्स करते हैं, पूरे टेस्ट करते हैं और सिग्नल स्पीड हर एक चीज़ टेस्ट करके बताते हैं आपको। तो आइए जानते हैं इस राउटर में क्या हमारे को स्पीड मिलेगी और क्या फीचर्स मिलेंगे और कितनी इसकी WiFi range है, रिपीटर मोड कैसा है, ये सब चीज़ें चेक कर लेते हैं। तो ये राउटर है ए सी उन्नीस सौ, वाईफाई टू पॉइंट फोर की गार्ड इसमें लिखा है six hundred M B P S और तेरह सौ एम बी पी एस लिखा है फाइव की गार्ड के ऊपर, तो टोटल मिला के उन्नीस सौ एम बी पी एस और एम आर फिफ्टी जी इसका मॉडल नंबर है। तो आइए देखते हैं, इसे अनबॉक्स करते हैं, बॉक्स में देख लेते हैं कैसा राउटर मिलता है। I P T V supported है, I S P के प्रीसेट है इसमें, टी आर जीरो सिक्स नाइन है जो कि रिमोट कंट्रोल के काम आता है। Three by three MIMO antenna भी इसमें लिखा है, साथ में लिखा है फाइव डी बी आई के सिक्स एंटीना। क्या बात है, छः एंटीना वाला पहला राउटर है हमारा ये। D C pin charger with twelve volt one ampere का चार्जर है। इंस्टॉलेशन गाइड, लैन केबल, ये रहा हमारा राउटर। क्या बढ़िया डिज़ाइन इसके ऊपर बनाया गया है। एंटीना हमारे नॉन रिमूवेबल हैं और फाइव डी बी आई के बड़े बड़े एंटीना है, तो जो कि मर्कसिस के वैसे भी आपको राउटर मालूम है भी कितनी अच्छी वाईफाई की रेंज देते हैं, तो उस हिसाब से तो काफ़ी अच्छा ही होगा। तो यहाँ पे मर्कसिस की ब्रांडिंग है, यहाँ पे एक लाइट का पोर्ट है और ये वेंट्स नहीं है, ये सिर्फ डिज़ाइन बना हुआ है। बैक साइड की बात की जाए तो जैसा कि मर्कसिस में आता है तीन लैन पोर्ट होते हैं, एक रीसेट का बटन है यहाँ पे और पावर इनपुट है। बाकी बात की जाए तो ये इस तरह से भी खड़ा हो सकता है, अपने पैरों पे खड़ा हो जाता है, मतलब ये अपने एंटीना पे। तो यहाँ पे क्यू आर कोड है, वाईफाई का एस एस I D लिखी है, two point four five की दोनों की। तो आइए इसे ऑन कर लेते हैं राउटर को और देखते हैं कैसे इसमें लाइट्स आती हैं। तो यहाँ पे सी हल्की हल्की लाइट जल रही है बीच बीच में, रेड ब्लिंक हो रही है, इसका मतलब ये ऑन हो चुका है। अब इसको हमें लैन इनपुट देने की जरूरत पड़ेगी इसे कॉन्फ़िगर करने के लिए। इसका मोबाइल ऐप देख लेते हैं कौन सी है। तो ये है one G B S LAN. हमें क्योंकि इंटरनेट फास्ट चेक करना है तो आप ध्यान रखें जब भी नेटवर्किंग यूज़ करें तो जो राउटर है वो गीगाबिट इथरनेट हो, ताकि आपको हंड्रेड एम बी एस से ऊपर की स्पीड मिल पाए। कई होते हैं फास्ट इथरनेट सिर्फ हंड्रेड एम बी एस के, तो फिर उस राउटर में ज़्यादा स्पीड नहीं आ पाएगी। तो अब इसमें हम फिलहाल इसको वैन वाले पोर्ट पे लगा देते हैं जो कि एक नंबर है, क्योंकि अभी इसकी सेटिंग जो है नॉर्मल राउटर मोड पे होगी, तो इसलिए हम कर रहे हैं। बाकी इसकी ऐप की बात की जाए तो मोबाइल पे यहाँ पे कहीं लिखा होगा, देखो देखते हैं। तो बॉक्स पे क्यू आर कोड दिया है, लेकिन हम यहाँ पे मर्कसिस लिखते हैं, मर्कसिस की अपनी ऐप है, ठीक है। अगर हम स्कैन की बात की जाए तो जो इसके ऊपर क्यू आर कोड है उसे हम स्कैन कर लेते हैं, क्योंकि ऑफिशियल ऐप जो है इंस्टॉल करना ज़्यादा अच्छी बात है। तो मुझे जहाँ तक आइडिया है वो सेम ही ऐप है, देखो यही ऐप है, तो इसे हम इंस्टॉल कर लेते हैं। तो ऐप हमारी ओपन हो चुकी है, जिसमें हमें कुछ शायद साइन अप करने के लिए आएगा, क्योंकि ये एक मैश राउटर है।
और एक्सेप्ट करने की आ रही है टर्म एंड कंडीशन है। ईमेल आईडी डालेंगे, एक नया पासवर्ड रखेंगे, ठीक है। इस पासवर्ड को हमने यूज़ कर लिया, एक्सेप्ट करेंगे और साइन अप करेंगे। ईमेल आ चुकी है मर्कसिस की तरफ से, जस्ट क्लिक फिनिश रजिस्ट्रेशन करना है और एक्टिवेशन हो चुकी है हमारी। तो जब हम ऐप पे आए एक्टिवेटेड एंड लॉगिन करेंगे तो जो पासवर्ड हमने रखा था वो हमने सेव रखा था और लॉगिन करेंगे और इस तरह से हमारी ऐप चालू हो जाएगी। अब हमें राउटर कॉन्फ़िगर करना है, हमारा हेलो है या रेंज एक्सटेंडर है, थ्री जी फोर जी राउटर है, मोबाइल वाईफाई है, तो हमारा एक राउटर है ये फिलहाल। कनेक्ट हार्डवेयर, तो हार्डवेयर को कनेक्ट करने के लिए हमें पावर ऑन करना है, तो हमने पावर ऑन कर दी है और देखेंगे इसका वाईफाई आ चुका है वैसे तो मर्कसिस, तो ऐप में ही देखते हैं अभी क्या आता है। नेक्स्ट करेंगे, कहता है ऑन है, पावर भी लगा दी है, अडाप्टर भी लगा दिया है, ठीक है। और इस तरह से ऑन है, पावर हो गई डन। तो कहता भी राउटर में एलईडी है, हाँ ऑन है। तो कहता है इस तरह से जाओ और मोबाइल में वाईफाई कनेक्ट करो। तो हम यहाँ पे वाईफाई में जाएंगे, मर्कसिस जो कनेक्ट है उस पर क्लिक करेंगे। पासवर्ड की बात की जाए तो इसके शायद नीचे लिखा है नहीं लिखा, देख लेते हैं एक बार। जी हाँ, पासवर्ड लिखा हुआ है यहाँ पे, तो पासवर्ड हमने डाल दिया है। और यहाँ पे वाईफाई का साइन जब ऊपर आ जाए तब हमने करना है I am connected. कई बार क्या होता है हम कर देते हैं और वाईफाई कनेक्ट ही नहीं होता, तो सर्चिंग फॉर डिवाइस आ रहा है, ये लैन पे सर्च करता है जब अपने नेटवर्क में। तो यहाँ पे MR50G हमारे पास एक वाईफाई राउटर आ चुका है, क्योंकि हमने इसको भी वैन वाले पोर्ट पे लगाई था। और इसका एक न्यू पासवर्ड रख देते हैं, तो हम ये वाला पासवर्ड नहीं रखेंगे, हम अपना जैसे एडमिन वन टू थ्री इस तरह से पासवर्ड रख देते हैं, क्योंकि ये थोड़ा ईजी रहेगा, हमारे को याद आता है जो हम डिवाइस को। अभी डायनेमिक आईपी एड्रेस ही है हमारे पास, लेकिन अगर इसमें P P O E static, L two T P और P T P P, P P P T P, ये इतने सारे कनेक्शन इसमें बना सकते हैं वैन के। अगर आपके पास पी पी ओ ई है तो वो स्टैटिक आईपी एड्रेस है तो वो, जैसे हमारे पास पीछे से इंटरनेट चल रहा है तो इसका अपना तो अलग बनेगा, क्योंकि वैन वाले पोर्ट पे लगाए ना इसमें, तो अगर सेम होता तो सेम बन जाता, लेकिन ऐसा नहीं है। लेकिन हम इसको डायनेमिक ही रहने देंगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, क्योंकि ऐप से तो वैसे भी स्कैन हो जाएगा। तो स्मार्ट कनेक्ट ऑन रखना है नहीं रखना है, इनकी 2.4 और 5 गीगाहर्ट्ज़ का नाम एक ही रहे, क्योंकि कई बार क्या होता है हमारे पास स्मार्ट डिवाइसेस होते हैं होम के, उनको 2.4 गीगाहर्ट्ज़ का और जो 5 गीगाहर्ट्ज़ का होता है नाम होता है इकट्ठा होता है, तो उसमें कनेक्ट होने में दिक्कत आती है। अगर आपके पास स्मार्ट होम गैजेट है, अगर वो स्मार्ट कनेक्ट में कनेक्ट हो जाता है तो अच्छी बात है। तो हमारा जो नाम है MR50G, इसका वो रख देते हैं, पासवर्ड हम पासवर्ड ही रख देते हैं। नेक्स्ट तो सेम रहेगा, ये सेटिंग है, इसको हम यहाँ से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अपने सेव करने के लिए। बस इतनी सी सेटिंग्स थी जिससे हमारा राउटर कॉन्फ़िगर हो गया। बस लैन केबल जो पीछे से आई है उसको इसमें लगाया और बस ये चल पड़ा। ये सिम वाला डिवाइस नहीं है, काफ़ी लोग कंफ्यूज होते हैं। तो यहाँ से कॉपी पासवर्ड किया और जो इसका वाईफाई का नया नाम आ रहा है उस पर हम क्लिक करके पासवर्ड डाल के कनेक्ट कर लेंगे। गो टू नेटवर्क। अब हम देखेंगे राउटर में कौन कौन से फीचर्स हैं। I am connected, log in to the router, password admin one two three, congratulation, you can now enjoy the internet. तो सबसे पहले बात की जाए, we found another router on the network might because double NAT issue. ये बहुत ही स्मार्ट बात है। पीछे से आईपी एड्रेस आ रहा है, इसका आईपी एड्रेस अलग से बन रहा है, इसने बता दिया। कभी भी ऐसा नहीं देखने को मिला हमारे को भी ऐसा दिखाया जाए। नेट का मतलब नेटवर्क एड्रेस ट्रांसलेशन। इससे क्या होता है, जो पीछे का नेटवर्क, जैसे पीछे का जो आईपी एड्रेस है वो one nine two one six one dot कुछ सीरीज में चल रहा है। अब इसने क्या बनाया होगा, वो शायद इसी सीरीज में होगा तब इसने ऐसा बोला, या फिर इसकी अलग सीरीज होगी।
इसकी वैसे अलग ही सीरीज़ होगी जीरो डॉट वाली, लेकिन इसने बताया भी आपका सेम नेटवर्क जो है मॉडम कॉम्बो राउटर का अलग से हो जाएगा। If you are using a modem router combo we found another router on the network might cause double net issue. ठीक है, अब डबल नेट हम नहीं करना चाहते, मतलब हम सेम ही नेटवर्किंग आगे चलाना चाहते हैं, तो हम यस करेंगे। और how to switch the bridge mode, bridge mode में कैसे करना पड़ेगा, disconnect your wired wireless network from the modem and reconnect the Mercusys router. Optional but recommended switch the modem router combo to the bridge mode. यानी कि इसमें एक मोड है जिसमें हमें ब्रिज मोड में स्विच करना पड़ेगा इसे। ठीक है, ओके कर लेंगे। तो अभी हमें फिंगरप्रिंट से ऑन ऑफ करना है तो ऐसी कोई ज़रूरत नहीं है। और ये हमारा होम नेटवर्क ऑनलाइन है, जिसमें हमारा ऑफलाइन डिवाइसेस, अगर हमारे कोई डिवाइस ऑफलाइन होते हैं तो वो भी बदला जाता है, ऑनलाइन होते हैं वो भी बदला जाता है। मोर में जाएंगे, वाईफाई में वाईफाई का नाम, पासवर्ड चेंज कर सकते हैं और शेयर कर सकते हैं। गेस्ट नेटवर्क भी यहाँ से 2.4 और 5 गीगाहर्ट्ज़ का ऑन कर सकते हैं, जिसमें उसका वाईफाई पासवर्ड, लोकल एक्सेस या उसको हाइड करना है, वो सारी सेटिंग कर सकते हैं। लोकल एक्सेस देना है, इनकी नेटवर्किंग में रखना है या नहीं रखना है, क्योंकि गेस्ट नेटवर्क को हम नहीं चाहते हमारे डिवाइसेस में एक्सेस करें, तो ऐसा कर सकते हैं। तो इस तरह से ये सेटिंग है, बट हम इसको सेव नहीं कर रहे, आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं सेटिंग। उसके बाद बात की जाए डिनाई लिस्ट, अगर हमें कोई डिवाइस है जिससे हम, जो हमारे डिवाइस है उनमें से कोई क्लाइंट है उनको अब चाहते हैं अभी ना यूज़ कर सके इंटरनेट, तो उससे डिनाई कर देंगे, वो नेटवर्क में आ ही नहीं पाएगा। उसके बाद अगर अदर डिवाइसेस है तो उसका स्पेशल हम मैक एड्रेस यहाँ पे डाल के उसको हम डिनाई लिस्ट में डाल सकते हैं। इससे क्या होता है, हमारे कोई कोई फेक यूजर्स होते हैं उनको हम यहाँ से हटा सकते हैं। जैसे कोई पड़ोसी हैकर वैकर कोई तंग करे ना, उसका मैक एड्रेस कॉपी करके यहाँ पे डाल दो। और इसमें एडवांस में क्विक सेटअप है, जैसे पूरा सेटअप जो है फिर से चेक करता है भी इसमें इंटरनेट कौन सा लगा है, क्या क्या करना है क्या नहीं करना है, एक विजार्ड है जिसमें कहते हैं ना। और उसके बाद डायनेमिक आईपी एड्रेस कनेक्शन है या स्टैटिक आईपी एड्रेस कनेक्शन है, तो हम यहाँ से देख सकते हैं। चेंज करने को हम चेंज भी कर सकते हैं। वाह, देखने की देखनी, साथ में स्टैटिक आईपी एड्रेस भी है। स्टैटिक करने पर जो है हमारे को आईपी एड्रेस खुद देना पड़ेगा, जैसे one nine two one six one वाली सीरीज है तो हमें इसमें वन वाली सीरीज का देना पड़ेगा। इसका डी एच सी पी तो ऑन ही है पहले से, जो कि मतलब हमें राउटर दे रहा है। और जो राउटर का मोड था वो यहाँ पे है। अब इसमें एक ही एल ई डी है, यहाँ पे राउटर और एक्सेस पॉइंट मोड भी है। ई वैन इंटरनेट कनेक्शन भी कर सकते हैं, इनकी ब्रिज मोड ऑन करके हम सिमिलर नेटवर्क भी बना सकते हैं। ठीक है, तो फिलहाल ऑपरेशन मोड राउटर मोड है, ब्रिज मोड अभी भी ढूंढेंगे। एलईडी ऑन रखनी है, नाइट मोड ऑन रखना है, तो इसमें क्या होगा अभी जो भी इसकी लाइट है वो ऑफ रह जाएगी और वो डे लाइट सेविंग भी होती है इसमें, तो लाइट अपने आप ही ऑफ हो जाएगा करेगी रात में, दिक्कत नहीं करेगा। मोर सेटिंग की बात की जाए तो इसमें ये एक M W login dot net एक वेबसाइट है जिसमें हम इसकी या फिर one nine two one six one dot one nine two one six zero dot one इसका है, वो डाल के वो डाल के खोल सकते हैं। कि एडवांस सेटिंग जो है वो हमारे को सिर्फ ब्राउजर में ही मिलेगी। फिलहाल और जो चीज़ें हैं वो भी देख लेते हैं। सिस्टम में सिस्टम टाइम, फर्मवेयर, पासवर्ड और फैक्ट्री रीसेट की सेटिंग है। पेरेंट कंट्रोल भी है जिसमें हम प्रोफाइल का नाम डाल सकते हैं, जैसे फैमिली या बच्चे, नेक्स्ट किया, उनको कौन कौन सी वेबसाइट ब्लॉक करनी है, ये ऑप्शन है। ठीक है, तो इस तरह से पेरेंट प्रोफाइल है जिसमें हम कुछ वेबसाइट है इसमें ब्लॉक कर सकते हैं। क्वालिटी ऑफ सर्विस है जिसमें हम किसी पर्टिकुलर डिवाइस को बैंडविड्थ कम ज़्यादा कर सकते हैं, स्पेसिफिक कर सकते हैं। ये अच्छी बात है। अभी हमारी जो जैसे कई बार गेमिंग वूमिंग के लिए प्रायोरिटी करना होता है तो यहाँ से ऐप किस मतलब इसी ऐप से स्पीड बढ़ा सकते हैं उस डिवाइस की। मैनेजर्स जैसे मेरी अभी एन एन ट्वेंटी सिक्स है, ईमेल आईडी पे ये सेटअप मैंने जोड़ा है। अगर आप चाहते हैं घर में फैमिली मेम्बर और भी इसे मैनेज कर सकें ये ऐप डाउनलोड करके, तो उनको हम यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, उनका एड्रेस डाल के उनको इन्विटेशन जाएगा और फिर वो मैनेजर या यूज़र बन सकते हैं, उनको परमिशन क्या क्या देनी है वो भी सारी सेटिंग कर सकते हैं। तो इस तरह से ये सेटिंग्स थी। डैशबोर्ड में वही डिवाइस लिखें और यहाँ से नया डिवाइस हम ऐड कर सकते हैं और बस यही है इस ऐप में। जो हम ब्राउज़र पे देखना चाहते थे तो उसके लिए हमारे को one nine two one six eight dot zero dot one जो है इसका खोलना पड़ा और जो यूज़र नेम पासवर्ड हमने बनाया हुआ है वो एडमिन वन टू थ्री रखा था हमने, वो इसका हमने पासवर्ड डाल दिया है। तो यहाँ पे अगर मैश डिवाइसेस हम जोड़ना चाहते हैं तो यहाँ से जोड़ सकते हैं। जब ऐप में हम एक मैश राउटर जोड़ेंगे फिर अगला मैश जोड़ेंगे, तो मैश राउटर जब आएंगे तब आपको बताएंगे। तो फिलहाल यहाँ पे नेटवर्क मैप है, इंटरनेट हमारा किस टाइप का है, डायनेमिक है तो है ही है। उसके अलावा वायरलेस की बात की जाए, इनेबल है, ठीक है, सब कुछ इनेबल है। गेस्ट नेटवर्क है। उसके अलावा यहाँ पे एडवांस में चले जाए तो क्विक सेटअप है, ऑपरेशन मोड है जिसमें राउटर मोड और एक्सेस पॉइंट मोड है। नेटवर्क में स्टेटस भी इसका internet connection स्टेटस क्या है, लैन का स्टेटस क्या है, DHCP server enable disable है, सारी इसमें स्टेटस आ जाते हैं नेटवर्क के। उसके अलावा इंटरनेट की बात की जाए, इंटरनेट को हमने डायनेमिक और स्टैटिक जो भी करना है, नेट इनेबल नहीं रखना है या कैसे करना है, वो सारी ऑप्शन यहाँ पे आ जाती है। एडवांस सेटिंग की बात करें तो यहाँ पे जो हमारा ISP से DNS आ रहा है वही हम यूज़ करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। खुद का DNS डालेंगे तो नेटवर्क में कभी कभी दिक्कत आ जाती है। तो ये एडवांस है, इसमें पिंग भी काफ़ी फास्ट होता है और रिजॉल्व होंगे जल्दी जब भी हम कोई रिसर्च करेंगे तो। ये हमारा लैन के IP एड्रेस अगर चेंज करना है तो यहाँ से हम लैन का IP एड्रेस चेंज करके, जैसे वन नाइन टू वन से जीरो वाली सीरीज चल रही है तो वहाँ से चेंज करके दूसरी सीरीज चला सकते हैं। IPTV के लिए हम यहाँ पे इनेबल कर सकते हैं भी कौन सा वर्जन इनेबल करना है। VLAN भी इसमें इनेबल है, अलग अलग टाइप के बहुत सारे इसमें मोड हैं। तो ब्रिज भी कर सकते हैं और इस तरह से मतलब ब्रिज बना के हम किसको इंटरनेट देना है, किसको IPTV देना है, किस पोर्ट पे, लैन वन को क्या रखना है, ये देखो सारे ऑप्शन है। लैन वन ये है, लैन टू ये है और वैन वाला जो है इस तरह से इनेबल डिसेबल कर सकते हैं यहाँ से। बट हमें ऐसा कुछ नहीं कर रहे। DHCP सर्वर वो होता है जो हमारे को हर एक डिवाइस को IP एड्रेस देता है। तो यहाँ पे हमारा डिवाइस जो है ये IP एड्रेस दे रहा है हम सबको, वो इस तरह से इसमें सेटिंग है। बाकी अगर कोई रिजर्वेशन करनी है तो यहाँ से हम उसका मैक एड्रेस यूज़ करके उसमें रिजर्व कर सकते हैं। कई बार होता है ना कोई IP कैमरा होता है उसको अलग सीरीज देनी होती है, तो यहाँ से रिजर्व कर सकते हैं उसका मैक एड्रेस डाल के। डायनेमिक DNS कुछ ऐसे अगर हमारे पास स्टैटिक IP एड्रेस है या नहीं है तो यहाँ से DY DNS या यूज़ कर सकते हैं। जैसे हमारा अगर IP एड्रेस चेंज होता रहता है हर बार तो उसमें अपडेट हो जाएगा लिस्ट में। ये मतलब पोर्ट फॉरवर्डिंग या उसके काम आता है। स्टैटिक राउटिंग भी है, कोई अलग नेटवर्क से दूसरे नेटवर्क में डेस्टिनेशन से जोड़ना है, जैसे होता है ना वन वाले सीरीज है जीरो वाले से जुड़ा हुआ है, ये एक इसका जुड़ा हुआ है, मतलब राउटिंग टेबल इसका बना हुआ है। तो इससे क्या होगा, अगर हम यहाँ पे one nine two one six eight one भी खोलेंगे तो भी खुल जाएगा, क्योंकि इसमें राउटिंग है, ये राउटर है और इसमें ये सेटिंग है, राउटिंग टेबल है। अगर हमने किसी और नेटवर्क से भी करना है तो यहाँ पे एक रूट बना सकते हैं, इसने अपने आप खुद ही बनाया हुआ है। वैसे यहाँ पे ऐड करने के ऑप्शन भी है। मर्कसिस आईडी भी कौन सी आईडी के साथ ये मर्ज किया हुआ है वही है, इनेबल्ड मतलब हटाना है, रिमूव ऐड, सब कुछ कर सकते हैं, बाइंड अनबाइंड। वायरलेस की बात की जाए, वायरलेस सेटिंग जो एडवांस है वो यहाँ पे आ जाएगी। एडवांस के अंदर भी वही चीज़ें हैं। चलिए हम अभी W P S enable disable भी कर सकते हैं, मतलब इसके जो बटन है उसको ऑन ऑफ करने पर हमारे को डब्ल्यू पी एस लग जाएगा। ये कई डिवाइस में डब्ल्यू पी एस होता है तो वो बिना पासवर्ड से कनेक्ट होता है। डब्ल्यू पी एस का मतलब है वायरलेस प्रोटेक्शन सिस्टम, जो वायरलेसली दो डिवाइस को आपस में जोड़ता है। जैसे ये मैश राउटर है तो एक और मैश राउटर को आपस में जोड़ने के लिए भी काम आएगा। यहाँ से मैनुअली और रिमोटली भी एक बटन दिया हुआ है जिससे हम ऑन ऑफ कर सकते हैं, और क्लाइंट पिन है या राउटर पिन सेट कर सकते हैं। यहाँ से बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें। एडिशनल सेटिंग है एपी आइसोलेशन, मतलब अगर वाईफाई एपी आइसोलेशन करेंगे तो दो तीन I P A P में मतलब आपस में नेटवर्किंग नहीं रहेगी, लैन और वाईफाई भी आपस में कनेक्ट नहीं रह पाएंगे अगर एपी आइसोलेशन ऑन करते हैं। तो बात करें हम रिपीटर मोड की, तो हमें डब्ल्यू डी एस में वो ऑप्शन मिल जाएगी जिससे हम टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ का डब्ल्यू डी एस बना सकते हैं, इनके रिपीटर कर सकते हैं और फाइव गीगाहर्ट्ज़ का भी कर सकते हैं, इनकी इसमें है नहीं। और ईजी मैश तो है ही है जिसमें अलग अलग राउटर इसमें जोड़ सकते हैं, और कौन कौन से राउटर है इसका मोड चेंज कर सकते हैं, ये मेन राउटर है या सैटेलाइट है। अगर इस तरह के और राउटर लेके आए तो फिर मैश बना सकते हैं, ठीक है। तो अब इसमें टेबलिंग की तरह पता नहीं, अब इसका मेन राउटर इजी मैश है तो सब इजी मैश वाले चल पड़ेंगे, या फिर इसके लिए अंदर एक, एक रेंज एक्सटेंडर टाइप बनाना पड़ेगा, वो देखना पड़ेगा। इसकी इसकी वेबसाइट में हम देखेंगे और आपको यहाँ पे बता देंगे भी क्या ऑप्शन आ रही है इसमें। नेट फॉरवर्ड है, वही पोर्ट फॉरवर्ड वगैरह, अनप्लग पे पेरेंट कंट्रोल आ गया पूरा। और लेकिन पर यहाँ पे और भी सारी चीज़ें हमारे को देखने को मिलेगी, क्योंकि ये वेबसाइट है इसमें बहुत सारी एडवांस चीज़ें हमारे को देखने को मिलेगी। यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, वही ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है, किस डिवाइस को करना है वो यहाँ पे सिलेक्ट कर दिया, ठीक है, ऐड कर दिया और इसमें नाम डाल दिया, ये हमारे बच्चे हैं, ठीक है। अब इसको बच्चों को जो है कौन कौन से कीवर्ड ब्लॉक करने हैं, ठीक है। अभी ये कुछ गलत वर्ड जैसे होते हैं ना, इनको चेंज कर देंगे और इसमें ना जा पाए। नेक्स्ट करके देखते हैं। और इसमें टाइमिंग भी है, कब ये बेड टाइम होगा, Monday to Friday, time control के हिसाब से हम इसको इंटरनेट देंगे जो हमारे पेरेंट कंट्रोल के थ्रू से। कई बार जो होता है अभी इसमें स्पीड लिमिट भी होती है, लेकिन इसमें नहीं है, टाइम लिमिट है, बेड टाइम की ऑप्शन है। तो इस तरह से इसमें पेरेंट कंट्रोल भी काम कर रहा है। उसके बाद कह रहे क्वालिटी ऑफ सर्विस में शायद बैंडविड्थ लिमिट है, नेट बूस्ट है। तो इससे क्या होगा कि अगर हम इनेबल करते हैं, ठीक है, इनेबल नेट बूस्ट है, इसको ऑफ करना पड़ेगा। नेट बूस्ट का मतलब है अभी फटाफट से जो है पीछे से एड्रेस ट्रांसलेशन हो, तो इसे ऑफ करके फिर जो हम बैंडविड्थ कंट्रोल भी कर सकते हैं। बढ़िया चीज़ है यहाँ पे क्वालिटी ऑफ सर्विस में, ठीक है। I P version six, security, firewall access control, access control मतलब कौन एक्सेस कर सके, कौन सा ब्लैक लिस्ट कर दे, वो बहुत सारी इसमें चाहिए, मतलब सारी ही चीज़ें हैं, मतलब जितने भी मतलब राउटर में प्रॉपरली होती है ना, आई पी मैक बाइंडिंग सब कुछ है, मतलब प्रॉपरली किसको क्या कौन सा किस मैक एड्रेस को क्या आईपी एड्रेस देना है, ए एल जी लिस्ट भी है इसमें, ये सारी ऑप्शन है। देखो इसमें क्या क्या सर्विसेज इनेबल डिसेबल करनी है, वो सारी ऑप्शन इसमें है। क्या बात है भाई, क्या बात है, खतरनाक राउटर है भाई। Respond ping from WAN LAN, मतलब बहुत सारी चीज़ें, मतलब एक तरह से मतलब जैसे इसमें लिखा ना अभी स्पेशल I S P preset है, मतलब I S P के प्रीसेट जब जैसे अगर हम पी पी ओ ई के कनेक्शन बनाएंगे तो शायद इसमें कुछ आएगा, देखते हैं। तो सिस्टम में हम देखते हैं यहाँ पे firmware update, backup restore, administration, C W, diagnostic. Diagnostic में हमारे को क्या क्या मिल जाता है, पिंग मिल जाता है, उसके बाद ट्रेस सर्ट मिल जाता है, फिर हम ट्रेस कर सकते हैं। अभी हमारे को अगर हम इस डोमेन पे जाते हैं जैसे डॉट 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 एट, और हमारे को देखते हैं अभी इसमें अगर पहुंचने के लिए हमारे को कितना टाइम लगता है और बीच में क्या क्या राउटर आता है। देखो पहले आया one nine two one six one dot one, उसके बाद ये वाला आईपी एड्रेस आएगा जो हमारे मतलब गेटवे कौन कौन से आते हैं, उसके बाद one nine two one six eight two three, और उसके बाद वन नाइन टू ये वाला राउटर, उसके बाद ये वाला राउटर, वाह पाँच छः, और कितने कितने पिंग जो है, कितना कितना टाइम जो कहाँ कहाँ पे लग रहा है। क्या बात है, इतने सारे आईपी एड्रेस पे होने के बाद जाके जो है हम गूगल तक पहुंचेंगे, जो ये आईपी एड्रेस है eight dot eight dot eight dot, अभी भी नहीं पहुंचे, दस वो आ रहा भाई। और इन पे देखो कितना पिंग लग रहा है, मतलब ट्रेस कंप्लीट, तो इनकी हमारे को नो हॉप्स, इसको हॉप्स बोलते हैं, मतलब स्टेप्स होने के बाद नो राउटर्स क्रॉस करने के बाद जो हम प्रॉपरली गूगल तक पहुंच रहे हैं। मतलब इतना ज़्यादा हमारा नेटवर्किंग आईएसपी ने इधर उधर से जुगाड़ किया हुआ है। तो ये भी बहुत सारी बड़ी चीज़ है जो कि हमारे को यहाँ पे टेस्ट कर सकते हैं। उसके बाद एलईडी कंट्रोल वही है, सारे कुछ है। बाकी अब हम देखते हैं इसका वाईफाई की स्पीड, और फिर हम करेंगे इसका वाईफाई का सिग्नल टेस्ट और रिपीटर टेस्ट। तो सबसे पहले हम इसका वाईफाई का speed test कर लेते हैं, क्योंकि speed test करना बहुत ज़रूरी है भी कितनी स्पीड आ रही है। तो ये वाईफाई सिक्स राउटर नहीं है, वाईफाई फाइव ही है। तो देखते हैं इसमें मैक्सिमम स्पीड हमारे को, अभी हमारा प्लान तो दो सौ एम बी पी एस है, तो दो सौ एम बी पी एस की स्पीड आई मेरे हिसाब से। Two hundred M B P S की स्पीड तो मतलब डाउनलोड अपलोड की तो पूरी आ रही है एक सौ नाइन वन एटी फोर, डाउनलोड की शायद पीछे से कम होगी, शायद ऐसा होगा। एक बार दोबारा टेस्ट कर लेते हैं। फर्स्ट टाइम पिंग तेरह आया था, अब सेकंड टाइम पिंग पंद्रह आया है। तो डाउनलोडिंग में कुछ ना कुछ गड़बड़ है, शायद पीछे से ही ऐसा चल रहा होगा स्पीड। वैसे सत्तर अस्सी के आसपास एवरेज, मतलब अभी कुछ दिनों से ऐसा हो रहा है, मतलब अदरवाइज तो दो सौ, दो सौ, वन, एक सौ नब्बे के आसपास तो आती आती है। और यहाँ पे फाइव गीगाहर्ट्ज़ वाला टू पॉइंट फोर है, और हमारे पास यहाँ पे एक्चुअल में स्पीड इसकी चार सौ देती है एम बी पी एस। जैसे यहाँ पे बारह सौ एम बी पी एस लिखा है, लेकिन बारह सौ एम बी पी एस पूरी नहीं आती, मतलब हमारे डिवाइस भी सेम जो हार्डवेयर इसमें है वही हार्डवेयर हमारे पास भी होना चाहिए, तब कंपेटेबिलिटी होती है। लेकिन डी बी एम अच्छे आ रहे हैं, देखो अठारह डी बी एम एक्सटर्नल सिग्नल है। और चलो पहले हम इसका वाईफाई का सिग्नल टेस्ट कर लेते हैं, अभी कहाँ तक इसकी वाईफाई की रेंज आती है, उसके बाद रिपीटर टेस्ट करेंगे। राउटर में लैन केबल लगा दी है, किसी भी पोर्ट पर लगा सकते हैं, एक्सेस पॉइंट मोड ऑन है। और ग्रीन लाइट जो है इस पर देखो कितनी अच्छी चल रही है, बिल्कुल फीकी सी। और यहाँ की स्पीड की टेस्ट की बात किया तो अभी मैंने किया था टेस्ट, और दोबारा से आपको जाने जाते करा देते हैं एक टेस्ट। पता नहीं क्यों नब्बे एम बी से ऊपर चढ़े नहीं ना अपलोड तो, लेकिन एक सौ अस्सी नब्बे एम बी पी एस आ रही है, ठीक है। तो यहाँ पे ये स्पीड थी एटी नाइन और ये, और वैसे तो दो सौ एम बी पी एस आती है डाउनलोडिंग भी, तो लेकिन दूर जाके चेक करने के लिए ये भी काफ़ी है।
काफ़ी सही है यार, इसका दो डंडे आ रहे हैं यहाँ पे, मतलब लेकिन नेटवर्क बता रहा है नो नो इंटरनेट टाइप चल भी रहा है, सही है यार राउटर ये। इसकी वाईफाई की रेंज ज़्यादा है, जैसे कि टेंडा एसी टेन की थी, या फिर नहीं टेंडा एसी टेन तो यहाँ पे भी नहीं पहुंचा था, पहुंचा था मर्कसिस की एम डब्ल्यू तीन सौ तीस एच पी थी ना, वैसे मर्कसिस का टू पॉइंट फोर की गार्ड काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, मतलब मतलब डाउनलोडिंग भी आ रही है, अपलोड भी आ रही है कहीं ना कहीं, जो कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। और काफ़ी सारे राउटर यहाँ पे चल नहीं पाते, मतलब यहाँ तक मतलब पहुँच नहीं पाते मतलब। तो यहाँ पे हमने जोड़ना है M W M R fifty G के साथ, ठीक है, और फिर करना है speed test. तो यहाँ पे हमने मोबाइल रख दिया है, तो मुझे लगता है अभी ठीक आएगी अच्छी, क्योंकि इसका टू पॉइंट फोर की गार्ड काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, बीस से तीस तक आ जानी चाहिए, लेकिन देखते हैं कितनी आ पाती है। फर्स्ट टेस्ट में तो आई सिर्फ चार एम बी पी एस की स्पीड, इतना कमज़ोर होगा मुझे मालूम नहीं था। कहाँ अच्छा एम डब्ल्यू तीन सौ तीस एच पी आता है कम दाम में, और ये इतना छः छः एंटीने वाला राउटर भी देखो क्या कर रहा है, मतलब कनेक्टेड है बट कहाँ है, मतलब स्पीड कहाँ है, इतनी कम स्पीड। तो आप देख सकते हैं कंपैरिजन हमारे अलग अलग राउटर की लिस्ट के हिसाब से अलग अलग स्पीड यहाँ पे, जो भी राउटर हमने नीचे लगाए और उनमें लैन केबल लगाई और उसके बाद यहाँ तक आके हमने उनकी speed test की, तो कितनी स्पीड यहाँ पे कौन सबसे ज़्यादा अच्छी जो है स्पीड यहाँ तक पहुँचा पाया अभी तक जो हमने इसके सिमिलर टाइप के राउटर हमने यूज़ किए हैं उनकी लिस्ट यहाँ पे दे सकते हैं। उस हिसाब से आप अगर आप चाहते हैं जैसे दो मंजिल ऊपर दो मंजिल दूर अगर आप रेंज चाहते हैं तो उस हिसाब से आप राउटर चूज़ कर सकते हैं। तो इसकी तो आठ एम बी पी एस डाउनलोडिंग और zero point six five M B P S की अपलोड आई है। तो आपने देखा इसका वाईफाई सिग्नल टेस्ट भी, हमने इतनी दूर गए ऊपर नीचे आगे पीछे कहाँ कहाँ तक इसका वाईफाई आ रहा था। अब हम चेक करेंगे इसका रिपीटर मोड, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हमारे को एडवांस में जाना है और वायरलेस में जाके सबसे लास्ट ऑप्शन डब्ल्यू डी एस पे। हमारा दो दुकानें परे वाला वाईफाई है वो अभी तक फाइव गीगाहर्ट्ज़ का मैंने देखा था ध्यान से, काफ़ी सारी वीडियो सर्च की जो भी हमने आज तक बनाई है, उस समय भी सिर्फ एक जगह जुड़ा था, वो था डी लिंक का आर फिफ्टीन राउटर, जिसमें दो तीन एम बी पी एस की स्पीड आई थी। तो आज तक सिर्फ वही एक वाईफाई रिपीटर हो पाया, मतलब यहाँ तक फाइव गीगाहर्ट्ज़ का वहाँ से लेकर। तो अभी सर्वे करते हैं, देखते हैं वहाँ से ये उसको कनेक्ट कर पाता है नहीं कर पाता है। तो ये देखो बिल्कुल माड़ा सा सिग्नल आ रहा है, तो उसका पासवर्ड डाल लेता हूँ। तो मैंने ऑपरेशन सेव कर दिया। अब ये कनेक्टेड है ये नहीं है, ये यहाँ पे कनेक्टिंग आ जाएगा। तो ये बहुत अच्छी बात है, अभी यहीं से हमारे को पता लग जाए भाई इसका स्टेटस कनेक्टेड है या नहीं है। अभी डब्ल्यू डी एस ब्रिजिंग है, इसका मतलब क्या है, क्योंकि इतनी सारी ऑपरेशन मोड इसमें अलग से अगर रिपीटर का ऑपरेशन मोड होता तो वो अपने आप ही इसकी सारी सेटिंग चेंज कर देता। तो अभी फ़िलहाल अब, अब इसका वाईफाई एम आर फिफ्टी जी है और देखते हैं इसका कनेक्टेड होता है या नहीं होता है। एक बार ऐसा करते हैं एडवांस में जाते हैं, डब्ल्यू डी एस में दोबारा क्लिक कर देते हैं। यहाँ तक वैसे बिल्कुल मामूली सी रेंज आती है। अगर मैं अपने मोबाइल की बात करूँ तो यहाँ पे तो वाईफाई का नाम ही नहीं आ रहा उनका, जो वाईफाई हम इसके साथ कनेक्ट करने की कोशिश करें। तो दोस्तों रिपीटर की बात की जाए तो ये राउटर दूसरी दुकान से 2.4 और 5 गीगाहर्ट्ज़ दोनों पे नहीं जुड़ पाया, बहुत दुख से कहना पड़ा। छः छः एंटीना होने के बावजूद भी इंटरनेट नहीं चल पाया। और बात की जाए इसी, इसी कमरे की तो वो थोड़ा सा मतलब चल पाया जब इसी कमरे में हमने स्टूडियो का राउटर रखा था, फाइव गीगाहर्ट्ज़ से फाइव गीगाहर्ट्ज़ जोड़ा, यानी कि एक कमरा छोड़ के ये कर लेगा, दो कमरे छोड़ के ये बिल्कुल किनारे किनारे में रखेंगे तब जाके जुड़ेगा।
तो इस तरह से इसका रिपीटर था जिसमें 2.4 की आप स्पीड देख सकते हैं और 5 गीगाहर्ट्ज़ की स्पीड देख सकते हैं। एक हमने इसका speed test किया है जिसके ऊपर हमने इसकी मैक्सिमम स्पीड चेक करने की कोशिश की है, जो कि हम करते हैं आई परफ के तरीके से यूज़ करके। तो आई परफ यानी कि इसके ऊपर हमने लैन केबल लगाई one G B P S network के थ्रू, और साथ में अगर नॉर्मल फाइव गीगाहर्ट्ज़ वाले वाईफाई फाइव वाईफाई फाइव वाले जो मोबाइल है उसमें देख सकते हैं आप कितनी स्पीड ये दे पाया आई परफ से। तो इस तरह से इसके रिपीटर के speed test के रिजल्ट थे। तो दोस्तों अगर हमने इसको एक्सेस पॉइंट मोड पे किया, जो कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, तो उसमें बहुत एक लिमिटेड सी सेटिंग्स रह जाती हैं, जिसमें वायरलेस में डब्ल्यू डी एस ऑप्शन गायब हो जाता है, नेटवर्क में में इंटरनेट डिस्कनेक्ट आ जाता है भाई, फिर वो तो बात है भाई लैन कहीं पे भी ठोको इंटरनेट मिल ही जाएगा इसको। बाकी वायरलेस की बात की जाए तो इसमें वही सेटिंग्स है, और सिस्टम में जाके मतलब एडवांस वायरलेस वो भी गायब हो जाता है। तो एक तरह से मतलब राउटर में हम अभी तक रिपीटर मोड ऑन नहीं कर पाए। और यहाँ पे अगर लैन जो अब हम वैन वाले पोर्ट पे लगाते हैं, खैर इसका I P two five four है, I P dash D S C P server तो है ये, लेकिन मुझे लगता है स्मार्ट है। जैसे इसको इंटरनेट मिलेगा समझेगा ये सेम सीरीज़ का, तो क्या बनता है देखते हैं। तो हमने इसको इंटरनेट दे दिया, अब इसको एक बार ऑफ करते हैं और ऑन करते हैं। अभी इसने I P dash हमारे को वन वाली सीरीज़ कर दिया था और इसका खुद का I P dash था टू फाइव फोर। और अब जब हम दोबारा से इसको वाईफाई को ऑन ऑफ कर रहे हैं तो हमारे पास क्या I P dash आता है वन वाली सीरीज़ का, और हमारा जो सर्वर है चलना शुरू हो गया अपने आप ही। तो इसको है टू फाइव फोर, यानी कि इस पर हम जाना चाहते हैं टू फाइव फोर पे जा सकते हैं, लेकिन इसमें ज़्यादा सेटिंग है नहीं, रिपीटर रिपोर्टर के ऑप्शन है ही नहीं मतलब। तो इस तरह से देखो दो सौ एम बी पी एस तो लगभग आ रही है हमारी, और अगर इस पर एक्सेस करना है जैसे टू फाइव फोर पे तो हम कर सकते हैं, बट इसमें हमारे को ज़्यादा सेटिंग्स मिल नहीं रही है। ऐप पे एक्सेस ऊपर है, ब्राउज़र पे तो खोल नहीं पा रहा, वही डिवाइस जो हमारे हैं वो हैं, और मोर में गए तो वाईफाई है, डिनाइलिस्ट है, एडवांस है, तो एक लिमिटेड जैसे सेटिंग्स रह जाती हैं इसमें, और सिस्टम में यही है सब कुछ। तो इसमें एडवांस वाला जो टैब था उसमें तो wifi W D S on he of ही हो गया, मतलब गायब ही हो गया। तो चलो गेस्ट नेटवर्क है और सेम नेटवर्क इसमें चल रहा है मतलब। तो इस तरीके से मतलब एक्सेस पॉइंट ऑन ऑन कर दो और लैन केबल जिस मर्जी पोर्ट पे ठोक दो और बस नेटवर्क शेयर हो जाएगा। तो दोस्तों ये है छः एंटीने वाला राउटर। आपने देखा भी कितनी इसकी वाईफाई की रेंज थी, इसका रिपीटर मोड देखा, सारी सेटिंग्स देखी। ये हमने सेल में खरीदा है दो हज़ार पाँच सौ रुपये का। एवरेज प्राइस जो है इसका तीन हज़ार रुपये के आसपास रहता है, लेकिन अब आप सेल में खरीद सकते हैं जल्दी से जल्दी। और ये छः एंटीना का था, WiFi Range आपने देख ली, लगभग इतना सही भी नहीं है, पीछे से एंटीना की वजह से हम इतना पैसा भी खर्चें, तो इससे अच्छा तो मतलब टेन डैश टेन ज़्यादा अच्छा था, या फिर डी लिंक का आर फिफ्टीन भी ज़्यादा अच्छा था, इससे बढ़िया। तो अगर ज़्यादा वाईफाई टू पॉइंट फोर की गाड़ी की चाहिए तो एम डब्ल्यू तीन सौ तीस एच पी तो है ही है। तो हमें आशा भी आपको ये राउटर पसंद आया होगा। अगर आपको लगे भी आपके काम का है तो आप लिंक डिस्क्रिप्शन में वहाँ से खरीद सकते हैं। और इतना बताते मैं आपका शुक्र करना चाहूँगा, बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय हिंद।